Hello everyone, this is question number 8 of exercise 1.3 of NCERT class 7 chapter 1 integers. So the question 8 is, a cement company earns a profit of rupees 8 per bag of white cement sold and a loss of rupees 5 per bag of grey cement sold. एक कंपनी है, जब वो ग्रे सीमेंट सोल्ड करती है तो उसे 5 रुपये का नुकसान होता है। वहीं पर अगर वो वाइट सीमेंट के बैग सोल्ड करती है तो हर एक वाइट बैग के सीमेंट के ऊपर उसे 8 रुपये का फ़ायदा होता है। अब क्वेश्चन ये है ए पार्ट में, the company sells 3000 bags of white cement and 5000 bags of grey cement in a month, what is its profit और लॉस। तो उस कंपनी ने वाइट सीमेंट के 3000 बैग सोल्ड किए और ग्रे सीमेंट के 5000 बैग सोल्ड किए एक महीने में। हमें बताना है कि प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है, क्योंकि दो एक को अगर वो सीमेंट, अ, सोल्ड करते हैं तो उन्हें प्रॉफिट होता है और ग्रे को सोल्ड करते हैं तो लॉस होता है, तो इसलिए हमें बताना है क्या हुआ है। So solution for A part. So सबसे पहले profit on the sale of one bag of white cement is equal to rupees 8। अगर वाइट बैग का एक बैग वाइट सीमेंट का सोल्ड करती है कंपनी तो उसे कितना का फ़ायदा होता है? 8 रुपये का। वह तो उसने कितने बैग सोल्ड किए हैं वाइट के? 3000। तो profit on the sale of 3000 bags of white cement कितना होगा? Rupees 8 multiply by 3000, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर, पीछे 3 जीरो लग जाएंगे, इतने रुपीस का फ़ायदा हुआ है। ठीक है, अब हम निकालेंगे लॉस कितना हुआ है। तो loss on the sale of one bag of grey cement, grey cement का जब एक बैग सोल्ड होता है तो कितना लॉस होता है उन्हें? 5 रुपीज़ का, तो इज इक्वल टू रुपीज़ 5। अब ग्रे सीमेंट कितने सोल्ड किए हैं उन्होंने? 5000 सोल्ड किए हैं, तो इसके ऊपर लॉस निकालेंगे हम। तो loss on the sale of 5000 bags of grey cement. एक पे पाँच रुपये का नुकसान है तो फाइव थाउजेंड पे कितना होगा? Rupees five into five thousand, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, पीछे तीन ज़ीरो, रुपीज़ का साइन। तो उसको नुकसान कितना हुआ है कंपनी को? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो ट्वेंटी फोर प्रॉफिट है थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड नुकसान है, तो ये नुकसान हुआ है ना क्योंकि ये ज़्यादा है। तो as twenty five thousand rupees twenty five thousand is greater than rupees twenty four thousand, तो देयर इज लॉस। क्या हुआ है कंपनी को? लॉस। अब हमें वही बताना है लॉस हुआ है या प्रॉफिट हुआ है, तो कितना है। तो लॉस कितना होगा? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर थाउजेंड को, तो कितना आ जाएगा? Rupees one thousand. It means company को वन थाउजेंड का लॉस हुआ है। Now let's do the B part. अब पहले हम बी पार्ट को समझते हैं। What is the number of white cement bags it must sell to have neither profit nor loss if the number of grey bags sold is sixty four hundred bags. कहने का मतलब है कि कंपनी ने ग्रे बैग्स जो हैं वो six thousand four hundred bags sold कर दिए, बेच दिए। तो अब हमें पता है जब भी कंपनी ग्रे बैग सोल्ड करती है तो उससे क्या होता है, नुकसान होता है। तो हमें ये बताना है कि फिर वो वाइट सीमेंट के कितने बैग सोल्ड करे कि ना तो उसे प्रॉफिट ही रहे ना ही लॉस रहे। तो हम इसको ऐसे समझ लेते हैं, लेट सपोज कि अगर मैं एक चॉकलेट को सोल्ड करती हूँ, सेल करती हूँ, अगर मैं एक चॉकलेट को सेल करती हूँ तो मुझे प्रॉफिट होता है सपोज करो सिक्स रुपीज़ का, ठीक है, ये मुझे प्रॉफिट होता है। वहीं पर अगर मैं एक बिस्किट सोल्ड करती हूँ, अगर एक बिस्किट बेचती हूँ, सेल करती हूँ, तो मुझे रुपीज़ दो रुपये का नुकसान होता है, ठीक है। अब सपोज करो एक महीने में मैंने एटीन बिस्किट सोल्ड कर दिए, कितने बेच दिए? एटीन बिस्किट, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जो नुकसान होता है ना बिस्किट को जब भी मैं बेचती हूँ, तो जब एक बेचती हूँ तो दो रुपये का नुकसान होता है। मैंने एटीन बिस्किट बेच दिए तो कितना नुकसान हो गया मुझे? एटीन इंटू टू यानी कि थर्टी सिक्स रुपीज़ का नुकसान हुआ मुझे। अब मैं इसको ठीक कर सकती हूँ कि अगर मैं चॉकलेट इतनी ही बेच दूँ जितनी थर्टी सिक्स रुपीज़ का मुझे नुकसान हुआ है उतनी रुपीज़ की मैं चॉकलेट सोल्ड कर दूँ, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं कितनी चॉकलेट को सोल्ड कर, सेल करूँ कि मेरा जो प्रॉफिट है वो थर्टी सिक्स आ जाए। तो मुझे टोटल प्रॉफिट कितना चाहिए? थर्टी सिक्स चाहिए ना। टोटल प्रॉफिट मुझे कितना चाहिए? थर्टी सिक्स। तो मैं क्या करूँगी, टोटल प्रॉफिट को डिवाइड कर दूँगी जो पर वन प्रॉफिट यानी कि एक चॉकलेट के प्रॉफिट से। तो Total profit upon profit per chocolate, ठीक है। तो एक चॉकलेट पे मुझे कितना होता है फ़ायदा, छः रुपये का। अगर मैं इसको डिवाइड करूँगी तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। इसका मतलब अगर मैं छः चॉकलेट्स को सोल्ड कर दूँ, सेल कर दूँ, तो मेरा जो प्रॉफिट और लॉस है वो बराबर आ जाएगा। देखो सिक्स, तो एक चॉकलेट पे मुझे छः रुपये का फ़ायदा होता है, तो छः रुपये सिक्स चॉकलेट बेचूंगी तो कितना आएगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। अब हो गया ना, ये भी थर्टी सिक्स, लॉस भी थर्टी सिक्स और प्रॉफिट भी थर्टी सिक्स, तो ये दोनों बराबर हो गए। ठीक वही चीज़ मुझे हमें यहाँ करनी है बी पार्ट में कि number of grey bag, number of grey bag sold कितने हुए हैं, कितने बेच दिए, सिक्स फोर ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब पहले मुझे निकालना पड़ेगा इस पर मुझे कंपनी को लॉस कितना हुआ है, तो loss on the sale of six thousand four hundred bags पे कितना लॉस हुआ है कंपनी को। एक बैग पे जब उनको पाँच रुपये का लॉस होता है तो सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड बैग्स पे कितना होगा, रुपीज़ फाइव इंटू सिक्स फोर ज़ीरो ज़ीरो। तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ज़ीरो टू कैरी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी प्लस टू इज़ थर्टी टू और ये दो ज़ीरो। तो इट मीन्स कंपनी को थर्टी टू थाउजेंड का लॉस हुआ है। अब कंपनी ये चाहती है कि अब वो वाइट सीमेंट के कितने बैग सोल्ड कर दे कि जो लॉस है उतना ही प्रॉफिट भी आ जाए। इट मीन्स हमें प्रॉफिट कितना चाहिए, थर्टी टू थाउजेंड का ही प्रॉफिट चाहिए ना, तो हम वही करेंगे जो हमने यहाँ किया था। So in order to, therefore in order to, in order to have, in order, order to have neither profit nor loss, तो वाइट सीमेंट बैग कितने सोल्ड करते हैं, करने चाहिए, तो number of, number of white, number of white cement bags sold is equal to वही total profit upon profit per bag. तो टोटल प्रॉफिट हमें कितना चाहिए, जितना नुकसान हुआ है, नुकसान कितना हुआ है थर्टी टू थाउजेंड का, और एक बैग को जब हम वाइट सीमेंट के सोल कर सेल करते हैं तो हमें कितना फ़ायदा होता है, रुपीज़ आठ का। तो उसको हम एट से डिवाइड कर देंगे तो एट फोर ज़ा थर्टी टू और ये तीन ज़ीरो नीचे पीछे आ जाएंगे, तो यानी कि फोर थाउजेंड बैग्स। इट मीन्स अगर हम वाइट सीमेंट के फोर थाउजेंड बैग्स को सेल करेंगे तो हमें थर्टी टू थाउजेंड ही हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। तो दोनों ही हमारे बराबर बराबर हो जाएंगे। So the answer is, so therefore four thousand white cement bag must be sold to have neither profit nor loss. अगर हम, अ, फॉर फोर थाउजेंड एक बैग के ऊपर हमें आठ रुपये का फ़ायदा होता है तो फोर थाउजेंड पे कितना होगा, इसको अगर मैं एट से मल्टीप्लाई करूँगी तो एट ज़ीरो से ज़ीरो, एट ज़ीरो से ज़ीरो, एट ज़ीरो से ज़ीरो, एट फोर ज़ा थर्टी टू आ गया ना। ये भी प्रॉफिट भी थर्टी टू थाउजेंड और लॉस भी उनको थर्टी टू थाउजेंड हुआ है। बट आपको ये लिखना नहीं है, ये आपको समझाने के लिए मैंने बताया है। So this was question number eight. I hope आपको समझ आ गया होगा। Thank you for watching the video.